दोस्तों आज का वीडियो थोड़ा डिफरेंट होने वाला है। जैसा हम नॉर्मल वीडियो में एनालिसिस करते हैं, आज एनालिसिस नहीं है, आज आपके लिए एक लाइव ट्रेडिंग टाइप से मान लो। बेसिकली इस वीडियो से मेरा उद्देश्य ये है कि किस तरह से मैं ट्रेडिंग डिसीजन लाइव मार्केट में लेता हूं, उसकी आपको एक क्लैरिटी मिल जाए और कैसे ऑप्शंस को हमें समझना है। देखो option trading नॉर्मल ट्रेडिंग से अलग है, उसका एक आंसर आज आपको मिल जाएगा। मैंने किस तरह से इस बाजार में ट्रेड किया वो आपको देखने को मिल जाएगा। फिलहाल आप देख रहे हो कि लगभग साढ़े बारह बज रहे हैं जब ये वीडियो मैं रिकॉर्ड कर रहा हूँ, तो लाइव मार्केट में रिकॉर्ड कर रहा हूँ। दूसरी बात है, ये पोजीशन मेरी आधे घंटे पहले की है, तो रिकॉर्ड करने में थोड़ा बहुत टाइम लग जाता है। मेरा इस वीडियो से उद्देश्य है कि मैं किस टाइप से डिसीजन लेता हूं ये आपको क्लियर हो जाए। मेरा कोई उद्देश्य नहीं है कि मैं आपको कुछ भी दिखाऊं यार, मैं आपको ऐसा नहीं है कि ये दिखाना चाहता हूं कि किस तरह से प्रॉफिट कमाए, ये कमाए, करोड़पति बन गए, मेरी लैम्बोर्गिनी पीछे खड़ी है। नहीं, मेरा उद्देश्य, अगर आप ये सोच रहे हो कि मैं ये सब कुछ दिखाने वाला हूँ, एक करोड़ का प्रॉफिट दिखाने वाला हूँ, ऐसा कुछ नहीं होने वाला है। तो अगर आप डिसअपॉइंट हो रहे हैं अभी से जान लीजिए, वीडियो ड्रॉप कर दीजिए। जो अभी इस वीडियो में आगे जा रहे हैं, मैं आपको दिखाने जा रहा हूं कि लाइव मार्केट में एग्जैक्टली डिसीजन कैसे लेते हैं, क्योंकि ये स्किल आप सीख सकते हैं। तो अब सीधे वीडियो पे चलते हैं यार, इंट्रोडक्शन बड़ा हो गया। फिलहाल आप देखोगे बाजार काफी पॉजिटिव है, मजबूती से ट्रेड कर रहा है, लेकिन मेरा फोकस आज इंट्राडे ट्रेडिंग पे है। कैसे आप इंट्राडे लाइव मार्केट में डिसीजन ले लोगे। अगर आप सबसे पहले ध्यान दोगे तो निफ्टी काफी मजबूत ट्रेड कर रहा है, बीस हजार के ऊपर है। लेकिन एक चीज ध्यान रखो, बीस हजार के ऊपर गया लेकिन काफी बड़ी गैप के साथ। अगर आप इंट्राडे ट्रेडर हो तो ऑब्वियसली गैप में तो कोई ट्रेड करता नहीं है, तो आपके पास अपॉर्चुनिटी थी मार्केट में लाइव ट्रेड करने की जब सवा नौ के बाद खुला है। पहली पंद्रह मिनट की कैंडल तो मैं कभी भी ट्रेड नहीं करता हूं, तो उम्मीद करता हूं आप भी नहीं करते होगे, क्योंकि ये कैंडल आपको डिसाइड करती है कि क्या करने जा रहे हैं। फिलहाल ये पंद्रह मिनट की कैंडल की क्लोज देखोगे अगर आप, तो ये बीस हजार के थोड़ा नीचे हुई है, नाइनटीन नाइन एटी फाइव, जो कि एक ऐसा लेवल है जहां पे आप डिसाइड नहीं कर सकते थे अगर आप प्रॉपरली ट्रेड कर रहे हो, क्योंकि बीस हजार के आसपास एक रेजिस्टेंस है, तो आप क्यों रिस्क लोगे। मतलब ले भी सकते हो, बट मैं पर्सनली नहीं लेता, मैं अपनी बता रहा हूं, मैं पर्सनली नहीं लेता। तो मैं एक और कैंडल के लिए वेट करता, एक और कैंडल के लिए वेट किया तो ऑलमोस्ट बीस हजार के आसपास आप पहुंचे। अब बीस हजार से अभी जहां ट्रेड करो लगभग तीस पॉइंट की मूव आई है। अब किस तरह से इस टाइप के बाजार में ट्रेड करना है जहां दिख तो रहा है बड़ा मूवमेंट है, लेकिन मूवमेंट आया है गैप से, इंट्राडे में ज्यादा कोई मूव नहीं है, तीस पॉइंट का मूव है। इस टाइप के बाजार में कैसे ट्रेड करेंगे ये समझना है। वो भी एक चीज ध्यान रखते हो कि कल एक्सपायरी, एक्सपायरी के एक दिन पहले की मूव है। अब किस तरह से ट्रेड करेंगे, देखो मैंने किस टाइप से ट्रेड किया। सबसे पहले आपको समझना है step number one, step by step बताता हूं मैं। स्टेप नंबर वन क्या है, कि आपको समझना है कि बाजार की डायरेक्शन क्या है। आपको एक बार डायरेक्शन, सबसे पहले आपको यही डिसाइड करना है कि आप किस टाइप का ट्रेड करोगे, लेकिन क्योंकि यहाँ पे डायरेक्शन काफी क्लियर है तो मैं डायरेक्शनल ट्रेड करूंगा। अगर यहाँ पे आप थोड़ा सा कंफ्यूज हो गए हो तो ऑप्शन एक ऐसी मतलब गजब की चीज है ना जो आपको कहता है कि ठीक है, आपको ये बताना नहीं है कि डायरेक्शन कहाँ जाएगा, बिना डायरेक्शन बताए भी आप ऑप्शन को ट्रेड कर सकते हो, जिसे हम कहते हैं नॉन डायरेक्शनल स्ट्रेटजी या सिंपली डेल्टा न्यूट्रल स्ट्रेटजी, इस टाइप के नाम देते हैं। तो ऑप्शन में ये फायदा है, अगर हम डिटेल में जाएंगे तो आपको एक्सप्लेन करेंगे, बट फिलहाल मैं किस टाइप से ट्रेड कर रहा हूँ, डायरेक्शनल कर रहा हूँ। तो सबसे पहले मुझे बाजार की डायरेक्शन पता होनी चाहिए। डायरेक्शन पता करने के लिए जब आप अगर मेरी एनालिसिस रेगुलरली देखते हो तो उससे कोई डिफरेंस नहीं है, आपको क्लियरली डायरेक्शन समझ में आ जाएगी। सबसे पहले अगर आप टेक्निकल एनालिसिस से डायरेक्शन देखने का प्रयास करोगे तो टेक्निकली आप देखोगे तो निफ्टी काफी मजबूत है, ओवरऑल मजबूत है, चैनल के अंदर है, चैनल के टॉप की रेंज की तरफ आगे बढ़ रहा है, बिल्कुल क्लियर है, मिडिल ऑफ द चैनल से ऊपर है, डायरेक्शन मजबूत है, कल की कैंडलस्टिक भी मजबूत थी और इंट्राडे में जो मूवमेंट आई वो भी काफी मजबूत है। अगर आप ज्यादा ही टेक्निकल करना चाहते हो तो आप यहाँ पे इंडिकेटर्स अपने हिसाब से लगा सकते हो, ट्रेंड लाइन इंट्राडे के लिए अपने क्रिएट कर सकते हो, कोई इश्यू नहीं है। तो ओवरऑल आपको यहाँ पे दिख रहा है कि यार मजबूत है और मल्टीपल इंडिकेटर से आप उसको जज कर सकते हो। मेरा ज्यादा कॉम्प्लिकेशन करने का कोई मैटर नहीं है, मुझे पता है टेक्निकल पॉजिटिव है क्योंकि मैं हमेशा करता हूँ। सेकेंड बात है ऑप्शन चेन, ये चीज है जो कि मुझे काफी कॉन्फिडेंस दे रही है। एक्सपायरी के एक दिन पहले ऑप्शन चेन काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ऑप्शन चेन को कभी इग्नोर नहीं करना चाहिए भाई। ऑप्शन ट्रेड करने में ऑप्शन चेन जिसके नाम में ही ऑप्शन है उसको क्यों इग्नोर करोगे, काफी इंपॉर्टेंट है। अगर आप ऑप्शन चेन में यहां पे ध्यान से देखोगे तो 20,000 जो कि एट द मनी हो गया क्योंकि ऑलमोस्ट यहाँ पे चला, वैसे अब 20,050 हो गए, थोड़ा ऊपर आ गई है, लेकिन मैं 20,000 पे फोकस करूंगा। यहाँ पे आप देखोगे लगभग 2.5 करोड़ या 2.25 करोड़, 2 करोड़ 25 लाख कॉन्ट्रैक्ट है जो कि तेजी के बैठे हैं। क्यों तेजी के? क्योंकि उन्होंने पुट बेची है। अगर आप इसी को मंदी के साइड से देखोगे तो 1 करोड़ कॉन्ट्रैक्ट यहाँ पे ट्रैप है, मंदी वाले, मंदी वाले एक करोड़ बीस हजार पे ही ट्रैप है। इससे मुझे एक चीज क्लियर हो जाती है कि यार मेरी रिस्क ना लगभग यहां से 30 पॉइंट की है, यानी 20,000 ऐसा अब आपका एक सपोर्ट काम करेगा इंट्राडे में। यह आपको ऑप्शन चेन ही बता दे रही है क्योंकि यहाँ पे 1 करोड़ मंदी वाले फंसे और पुट बहुत जबरदस्त है, तो 20,000 तो सपोर्ट है। तो मेरी रिस्क कितनी है 30 पॉइंट की। अगर मुझे इतनी पता चल गई कि यार मेरी रिस्क 30 से 50 पॉइंट की है। क्यों 50 पॉइंट की? क्योंकि मैं कभी भी एग्जैक्ट लेवल पे नहीं लगाता हूं, वो विक रिजेक्शन देके आपको हिट करवा देती है, फिर आपका मूड खराब हो जाएगा। इसीलिए मैं थोड़ा नीचे ही लगाता हूं, मैं कहता हूं थोड़ा नीचे ऐसा लगाऊंगा, लेकिन वो रिस्क नहीं लूंगा कि टच करके गो हो गई और फिर ऊपर चली गई, कई बार होता है ना, तो वो नहीं करेंगे। तो आप समझो कि आपकी रिस्क बहुत ही पास है, बहुत ही लिमिटेड रिस्क है, इतनी रिस्क मैं ले सकता हूं। तो अगर इतना आपको समझ में आ गया कि यार ये सारी चीजें टेक्निकल पॉजिटिव है, ऑप्शन चेन पॉजिटिव है, मेरी रिस्क कम है यार, 30 40 50 पॉइंट की रिस्क है जो मैं आराम से ले सकता हूं अपना पोर्टफोलियो देखने पे, तो आपको डायरेक्शन क्लियर हो गई। मैं क्या करूंगा, मैं तेजी करूंगा, यानी मैं बाजार को लॉन्ग करूंगा। अच्छा, मैं लॉन्ग का वर्ड क्यों यूज कर रहा हूं, खरीदने का वर्ड क्यों नहीं यूज कर रहा हूं? क्योंकि जब आप option trading पे आते हो, आप कहते हो मैं इस बाजार पे तेजी करूंगा, तो आपके पास तेजी करने के दो ऑप्शन है। एक ऑप्शन जो पुराना है, कॉल ऑप्शन खरीद लो, जो कि जैसे हम खरीदना, इसीलिए मैं खरीदने का वर्ड यूज नहीं कर रहा हूं। और दूसरा ऑप्शन जो मैंने आज के लिए अप्लाई किया है वो है पुट ऑप्शन को बेच दो, सेल पुट ऑप्शन। मैंने कॉल ऑप्शन को खरीदा नहीं है, मैंने पुट ऑप्शन को बेचा है। ये मेरी स्ट्रेटजी है पुट ऑप्शन को सेल करने की। ये दोनों ही स्ट्रेटजी आपको तेजी करने के लिए हेल्प करती है, लेकिन फिलहाल मार्केट को देखते हुए मैंने पुट ऑप्शन बेचने का फैसला दिया है। और आप जानते हो कि ज्यादातर रिटेलर कॉल ऑप्शन खरीदते होंगे, पुट ऑप्शन बेचने वाले थोड़े कम है। अब रीजन क्या है कि क्यों मैं पुट ऑप्शन बेचने के पक्ष में हूं? दोनों में ही तेजी कर रहे हैं, लेकिन इस स्ट्रेटजी से तेजी करेंगे। क्यों? अगर आप यहां पे आओगे, देखो पुट ऑप्शन जब आप बेचने की बात करते हो तो हम लोग कॉल ऑप्शन खरीदते क्यों हैं? क्योंकि कॉल ऑप्शन में आपको लगता है कि यार थोड़ा सा पैसा देंगे, बहुत बड़ा मूव आ जाएगा तो बहुत बड़ा पैसा आ जाएगा। इसमें हम देखते हैं कि हाँ, रिस्क टू रिवॉर्ड रेशियो जो होता है वो काफी मजबूत होता है, काफी अच्छा होता है कॉल ऑप्शन खरीदने में। लेकिन जिसकी कोई बात नहीं करता, और मैं सच में मतलब इंटरनेट पे भी नहीं देखता हूं, जो कि ऑप्शन का सबसे बड़ा पार्ट है, वो है प्रोबेबिलिटी ऑफ प्रॉफिट। यार तुम्हारी चीज होने का प्रोबेबिलिटी कितनी है, उदाहरण देता हूं, चांसेस कितने, उदाहरण मैं आपको देके समझाता हूं। भाई कई लोग 20,200 की कॉल ऑप्शन खरीद लेंगे इतनी मजबूत बाजार में, कल है एक्सपायरी, कहेंगे मेरी हीरो जीरो हो गई या आउट ऑफ द मनी है और बड़ी सस्ती छह रुपए की मिल रही है तो क्यों ना खरीद लूं, खरीद लेंगे। अब मेरा कहना आपसे यह है कि ये छह रुपए में मिल रही है, इसका ये मतलब नहीं है कि कोई आपको सस्ती बेच रहा है, भाई इसकी वैल्यू ही नहीं है। इस ऑप्शन को आप पैसे बनाने के जो चांसेस हैं अगर आप देखोगे ये 12% के आसपास है। यानी अगर 100 बार आप कोशिश करोगे, ये अप्रोक्सीमेट बता रहा हूं, लेकिन इससे आप काम चला सकते हो। अगर 100 बार आप ये ऑप्शन खरीदोगे तो सिर्फ 12 बार ऐसा होगा कि आप इस ऑप्शन में पैसा बना सकते हो। ये उसकी प्रोबेबिलिटी, उसके चांसेस हैं। तो क्या अब आप इसमें पैसा डालना चाहोगे? देखो पर्सनली मैं नहीं डालता, क्योंकि ये प्रोबेबिलिटी बहुत कम है, सिर्फ 12% की प्रोबेबिलिटी है, 100 में से 12 बार हो रहा है तो बहुत कम है। तो ज्यादातर समय फिर आप सुनते हो ना कि क्यों ज्यादातर रिटेल ट्रेडर लूज करते हैं पैसा इस टाइप के ऑप्शंस में, out of the money, deep out of the money option, इसलिए नहीं ट्रेड करने चाहिए। इसीलिए मैं कह रहा हूं ऑप्शन खरीदना ठीक है, लेकिन प्रोबेबिलिटी और प्रॉफिट थोड़ी कम मिलती है। अब जब आप इसी का उल्टा पुट ऑप्शन बेच रहे हो, उसमें भी आप तेजी कर रहे हो, बट डिफरेंस ये है कि यहां पे जो आपकी प्रॉफिट है वो काफी कम रहेगी, लिमिटेड प्रॉफिट रहेगी और लॉस अनलिमिटेड है। लेकिन अनलिमिटेड लॉस थ्योरी में कहने के लिए सही है, लेकिन मुझे पता है मेरी रिस्क कितनी है। भाई मैं अपनी एसएल नाइनटीन नाइन सेवेंटी फाइव के आसपास लगा दूंगा। तो मुझे अपनी रिस्क मैनेजमेंट पता है, वो तो थ्योरी कहती है ना नीचे तक गिरेगा तो मैं होल्ड थोड़ी किया रहूंगा, मैं तो स्क्रीन के सामने बैठा हूं, मैं काट दूंगा। बट यहां पे आपकी रिस्क टू रिवॉर्ड तो कम होती है पुट ऑप्शन बेचने पे, कम है, अच्छी नहीं है, लेकिन प्रोबेबिलिटी ऑफ प्रॉफिट थोड़ी बढ़ जाती है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे हमें मार्जिन ऑफ सेफ्टी भी तो है 30-40 पॉइंट की जो हमें मिल रही है, ये एक फायदा होता है। और इसके अलावा जो सबसे बड़ा रीजन है, अब मैं जा रहा हूं आपको एक्सप्लेन करना है। अगर हम यहां पे आते हैं, यहां पे मैंने एक उदाहरण बना रखा है कि अगर हम लोग 20,000 की पुट ऑप्शन बेचते हैं, ठीक है, प्राइस हमेशा चेंज हो रही है, मैं उस पर नहीं जा रहा हूं डिटेल में, मैं आपको समझाने जा रहा हूं। ये आपको ऑप्शंस का ब्रह्मास्त्र है, ऑप्शन ग्रीक्स। देखो ऑप्शन ट्रेड कर रहे हो, मेरा मानना है ऑप्शन ग्रीक्स आपको आना चाहिए। मतलब ये वही है कि युद्ध में आप जा रहे हो और अगर आपके पास बंदूक नहीं है तो आप फंस जाओगे, तो इस टाइप के। तो ऑप्शन ग्रीक जानना जरूरी है, ठीक है। अगर आप अभी नहीं जानते हैं तो मैंने एक वीडियो बनाया और काफी अच्छे से इंट्रोडक्शन दिया है, और अगर आप इस पे और ज्यादा वीडियो चाहते हो आप मुझे बताना, मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा। और इतना कॉम्प्लिकेटेड नहीं है, लोग कहते हैं बड़ा कॉम्प्लिकेटेड, नहीं यार आसान है। इनफैक्ट अगर आप इसके बारे में सोचते रहोगे ना तो आपको लगेगा हाँ ये तो सेंस बना रहा है। उदाहरण दूं, यहीं पे उदाहरण दूंगा जो आपको बता देगा पुट ऑप्शन क्यों बेची है मैंने। जब आप कॉल ऑप्शन खरीदते हो, एक चीज ध्यान रखना, एक्सपायरी के पास, और अगर आप ट्रेड करते भी हो तो आपको याद है ना कि कितनी तेजी से ऑप्शन की कीमत गिरती है, जिसे हम क्या कहते हैं, डीके होता है, टाइम डीके होता है, जिसे आप थीटा डीके भी कह सकते हो। वो क्या होता है, वो बताता है कि यार एक्सपायरी के पास अगर आपकी कॉल ऑप्शन है, मान लो आउट ऑफ द मनी है, अभी आपके पास प्राइस पे नहीं आई है, तो उसकी वैल्यू कम होती है ना, समय की कीमत कम होती है, ये आपको भी पता है, हमको भी पता है, इसीलिए एक्सपायरी के पास ऑप्शन सस्ते होते हैं, बिल्कुल है। लेकिन ये नंबर कौन सा बताएगा, ये आपको बताएगा थीटा, ये बता रहा है ये ऑप्शन अगर मैं खरीदूंगा जिसकी कीमत लगभग 25 रुपए, एक दिन के अंदर 24 घंटे में अप्रोक्सीमेटली 20 रुपए ये गायब कर देगा, उड़ा देगा 20 रुपए। ये सोचो तो आपको खुद समझ में आ रहा है कि यार ये ऑप्शन की तो बड़ी तेजी से डीके हो जाएगा। सबसे बड़ी प्रॉब्लम ऑप्शन खरीदने की एक्सपायरी के पहले होती है थीटा डीके। अब अगर मैं ऑप्शन खरीद नहीं रहा हूं, बेच रहा हूं, मैं ऑप्शन बेच रहा हूं, तो ये थीटा डीके जो समय की कीमत कम होती है वो मेरे पक्ष में हो जाएगी। यानी जैसे जैसे समय बीतेगा, चाहे बाजार ऊपर ना भी जाए, बस वो 20,000 के ऊपर रहा है और मान लो एक पॉइंट भी नहीं बढ़ता 20,000 पे, तो भी मैं पैसा कमाऊंगा। क्यों? क्योंकि ये ऑप्शन की कीमत कम होती जाएगी। मैं खरीद नहीं रहा हूं, मैं बेच रहा हूं, ये मेरे पक्ष में आ जाती है। इसीलिए एक्सपायरी के पहले मैं ऑप्शन बेचने के पक्ष में हूं, क्योंकि थीटा मुझे अपने पक्ष में करना है। डेल्टा है, ये डायरेक्शन है। देखो डायरेक्शन हमने देख ली बाजार की पॉजिटिव है, तो डेल्टा अगर मैं बाजार के डायरेक्शन में ट्रेड कर रहा हूं तो पॉजिटिव साइड पे ट्रेड करूंगा, मैं पुट ऑप्शन बेच के पॉजिटिव डेल्टा ले लिया।
थीटा जो समय की कीमत है, मैं ऑप्शन बेच के अपने साइड ले रहा हूं ताकि अगर बाजार मूव ना भी करे तो भी मेरा ज्यादा कोई नुकसान ना हो। इनफैक्ट मैं तो पैसा कमाऊंगा ही, अगर बीस हजार पे भी एक्सपायर हो जाती है तो भी मैं पैसा कमाऊंगा, तो ये एक फायदा है। रिस्क, जहां तक लोग कहते हैं अनलिमिटेड रिस्क, क्या अनलिमिटेड रिस्क भाई? मुझे पता है मेरी एसएल कहां होगी। मैं इस ट्रेड को लेने से पहले अपनी एसएल और अपनी रिस्क डिफाइन कर रहा हूं, जो कि आपको खुद टेक्निकल और ऑप्शन चेन बता दे रही है। कुछ नहीं करना है, तो आपकी एनालिसिस ही आपको स्टॉप लॉस भी दे देगी। तो जब मुझे पता है तो अनलिमिटेड रिस्क वाला खेल खत्म है। वेगा ये कॉम्प्लिकेटेड है, इसमें मैं ज्यादा डिटेल में फिलहाल नहीं जाऊंगा क्योंकि ये ऑप्शन चेन का मतलब ऑप्शंस का ये आप कह लो कि जो बेस बनती है, फाउंडेशन होती है ना, ये वो है, और ये कॉम्प्लिकेटेड है, इसमें समय लगेगा। बट बेसिकली ये बताती है कि अगर वॉलेटिलिटी में इंक्रीज होगा तो मेरी ऑप्शन पैसा लूज करेगी अगर मैं बेच रहा हूं, और वे अगर वॉलेटिलिटी बढ़ती है और मैं ऑप्शन खरीदता हूं तो मेरी ऑप्शन की प्राइस बढ़ेगी, क्योंकि मुझे लगती है कि वॉलेटिलिटी ज्यादा नहीं रहेगी, तो ये भी मेरे पक्ष में है। तो अगर मैं चार में से तीन या चार ये कह लो जो भी है ऑप्शन, ग्रीक्स कह लो या आपको रिंकू चिंटू पप्पू मुन्नी जो बुलाना हो बुला लो, कोई फर्क नहीं पड़ता, डेल्टा गामा कहने की जरूरत नहीं है, आपके ऊपर है, आपके ऊपर आपको जो कहना है। हम लोग कौन सा एग्जाम देने जा रहे हैं, बट ध्यान रखना हमें इसको क्रक्स है option trading का, और ये आपको बताता है कि आपकी स्ट्रेटेजी इस टाइप के बाजार में क्या बनती है। तो अगर आपको एक समरी चाहिए कि क्यों मैंने पुट ऑप्शन बेची, देखो आपको इससे ये समझ आ गया कि किस तरह से मैंने डिसाइड किया है कि मैं क्या ट्रेड करूंगा, किस डायरेक्शन में ट्रेड करूंगा और मेरी क्या स्ट्रेटेजी रहेगी। ये सारी चीज किसने बताई? खुद बाजार ने बताई। क्या मैंने बाजार को कुछ बताया कि मैं क्या करना चाहता हूं? मुझे लगता है बाजार बहुत ऊपर चल चुका है, मुझे लगता है यहां से गिर जाएगा इसलिए मैं ये करता हूं। नहीं, मैं नहीं करता हूं, मैं बाजार का नौकर हूं। तो बाजार मुझे खुद बता रहा है, डायरेक्शन कह रहा है बाजार पॉजिटिव है। कैसे कह रहा है? टेक्निकल ऑप्शन चेन देखने के बाद। फिर जब मैंने डिसाइड कर लिया बाजार पॉजिटिव है तो मैं पॉजिटिव साइड रहूंगा। तो फिर बाजार से पूछो कि सर मैं क्या करूं, मैं ऑप्शन खरीदूं कि बेचूं? तो आपको बाजार बताएगा कल है बेटा एक्सपायरी, तुम्हारा थीटा डी के बड़ा तेज हो जाएगा तो और वॉलिटिलिटी भी तुम्हारे पक्ष में नहीं है, एक काम करो ऑप्शन बेचो। ये किसने कहा? मैंने कहा नहीं, ये खुद बाजार मुझे बता रहा है, ये नंबर्स आपको बता रहे हैं, मैंने कुछ डिसाइड नहीं किया है। तो बाजार आपको खुद बता रही है स्ट्रेटेजी किस टाइप से करना है, इसीलिए हमने किया। उम्मीद करता हूं आपको ये वीडियो पसंद आया, थोड़ा अलग है लेकिन इंपॉर्टेंट था। अगर आपका इससे रिलेटेड कोई भी सवाल है, और I know काफी सारे सवाल हैं, हो सकता है आपका सवाल ये हो कि यार ग्रीक्स मुझे नहीं आता, मुझे तुम बताओ, मुझे तुम ये बताओ, कोई भी क्वेश्चन है, कुछ भी आप चाहते हो कि मैं उसको कवर करूं, तो कहाँ कमेंट सेक्शन का यूज करो, आराम से बताइए। एंड uh, आपका फीडबैक के लिए मैं वेट करूंगा। Thank you so much for watching this video. देखते हैं लास्ट तक क्या होता है। मेरा मानना है कि बीस हज़ार के ऊपर भी रहे तब भी ठीक ही है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। चालीस पॉइंट की मार्जिन ऑफ सेफ्टी चल रही है फिलहाल। So I will take care, bye bye.